साथियों नमस्कार। हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की Art And Craft Teacher भर्ती यानी drawing teacher भर्ती के आज के इस सेशन में हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने एक बड़ा धमाका किया है, एक बहुत ही खास और उम्दा बात की है, रिजल्ट के आने के संकेत दिए हैं, रिजल्ट आने का रास्ता खोल दिया है एलिजिबल और नॉन एलिजिबल की लिस्ट जारी करके। और इस नॉन एलिजिबल और साथियों एलिजिबल की लिस्ट में क्या-क्या दिया गया है वो सारी बातें हम एक-एक करके बारीकी से करने की कोशिश करेंगे। वो लिस्ट भी आपको दिखाएंगे जो कि लगभग 500 सवा पाँच सौ पेज की लिस्ट है। उसके अंदर क्या-क्या दिया गया है, इंटरव्यू इन कोर्ट केस है, ओएमआर रिजेक्टेड या स्क्रैच्ड है, शॉर्ट लिस्टेड फॉर इंटरव्यू है, not short listed for interview, absent in scrutiny, वो सारी बातें बारीकी से करने की कोशिश करेंगे। लेकिन अगर चैनल पर पहली बार आए हैं, वैसे तो आप पहली बार नहीं हैं, बहुत सारे साथी पहले से ही लंबे समय से कई महीने से जुड़े हुए हैं, लेकिन फिर भी कोई पहली बार आया है तो साथियों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हम इतनी मेहनत से आपके लिए एक एक अपडेट लेकर आते हैं और इतने लंबे समय से हमारा साथ है। तो साथियों हम दिखाएंगे वो लिस्ट भी और उसमें बताएंगे कि क्या-क्या हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से आज दिया गया है, जो माननीय हाई कोर्ट के अंदर रखकर आ, कल की जो हेयरिंग है उसमें अपनी आ, सारे के सारे आ, अपने तथ्य रखे जाएंगे, जिससे माननीय हाई कोर्ट के द्वारा जो सटे दिया लगाया गया है उस सटे को हटवाने की कोशिश के लिए एक ये कदम है साथियों, क्योंकि लंबे समय से इस भर्ती पर सटे चल रहा है, बारी बारी एक एक कैंडिडेट चलता गया, कोर्ट में जाता गया और साथियों पेंच उलझता गया। लेकिन ये जो लिस्ट जारी की है ये लिस्ट सिर्फ उस माननीय हाई कोर्ट के सटे की वजह से सारी की सारी एक उसको हम कह सकते हैं कि पूरा का पूरा बायोडाटा ही निकाल कर दे दिया है, सारा जीरोक्स कॉपी निकाल के दे दी है कि फलां कैंडिडेट के इतने नंबर थे इसलिए इसको इंटरव्यू में नहीं बुलाया गया, ये कैंडिडेट एब्सेंट रहा इसलिए ये इस मुख्य धारा से बाहर है। तो ये सारी बातें इस लिस्ट से पाँच सौ सवा पाँच सौ पेज की जो लिस्ट है इसमें सारी की सारी क्लियर कर दी जाएगी, कर दी गई है। और ये माननीय हाई कोर्ट की पटल पर जब रखी जाएगी तो संतुष्टि यदि माननीय हाई कोर्ट को इस लिस्ट से हो जाएगी तो सटे भी हट जाएगा और रिजल्ट भी लगभग जल्दी ही आ जाएगा। हम ये नहीं कहेंगे कि कल को आ जाएगा, हम संभावना ये जता रहे हैं कि कल को आ जाएगा, लेकिन कल को आ जाएगा ये कहना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि ये माननीय हाई कोर्ट की पटल पर जब रखा जाएगा तो माननीय हाई कोर्ट इसको देखेगा, तो देखने के बाद इसके तथ्यों को जांचेगा, तो माननीय हाई कोर्ट को यदि लगता है कि ये सारा का सारा ठीक हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का एफर्ट है, कोशिश है, तो वो स्टे हटा दिया जाएगा। और यदि नहीं लगता कि अब भी कोई खामी है तो फिर साथियों थोड़ा सा इंतजार हमें फिर करना पड़ सकता है रिजल्ट पर। लेकिन लिस्ट को देखते हुए ऐसा लगता है कि हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने काफ़ी अच्छा होमवर्क करने के बाद ऐसा किया है और हो सकता है कि माननीय हाईकोर्ट संतुष्ट हो जाए और वो लिस्ट के लिए स्टे हटा दिए। और साथियों लीजिए आपकी वो पूरी की पूरी सवा पाँच सौ पन्नों की पेज की लिस्ट आपके सामने है, उसके बारे में बारीकी से करेंगे, लेकिन फिर आपसे रिक्वेस्ट है यदि चैनल सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो साथियों ये है हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से Art And Craft Teacher की जो पोस्ट थी उसके लिए 520 पेज का एक पूरी की पूरी फाइल दी है, जिसके अंदर साथियों एलिजिबल और नॉन एलिजिबल की लिस्ट जारी की है। और इससे सारे का सारा उन्होंने HSSC ने क्लियर कर दिया कि ताकि कोर्ट में जो कुछ भी रखा जाए तथ्यों के साथ रखा जाए और कोर्ट में जो स्टे लगा हुआ था उसको हटवाने में काफ़ी मदद मिले। तो साथियों इसके अंदर ये एक एक बारी बारी से हम देखते हैं, जैसे रोल नंबर दिया गया है जीरो जीरो एक जनरल कैटेगरी एब्सेंट, तो जो एब्सेंट है ये रिटर्न, रिटर्न के मार्क्स हैं 200 में से जितने भी दिए गए हैं वो उन कैंडिडेट के दिए गए हैं साथियों जो एलिजिबल नहीं हैं, और जो एलिजिबल थे उनके यहाँ नंबर नहीं दर्शाए गए हैं, उन्होंने तो इंटरव्यू दे दिया है। तो साथियों या तो जो एब्सेंट रहे उनको बताया गया है, या जो साथियों एलिजिबल नहीं हुए, नॉट एलिजिबल, उनके नंबर दिखाए गए हैं क्योंकि उन्होंने इंटरव्यू ही नहीं दिया है। और एक साथियों शॉर्ट लिस्टेड फॉर इंटरव्यू है, तो शॉर्ट लिस्टेड फॉर इंटरव्यू का जहाँ तक सवाल है तो शॉर्ट लिस्टेड फॉर इंटरव्यू जैसे ये दिया गया है, तो ये वो कैंडिडेट हैं जिनका साथियों इंटरव्यू के लिए चयन हुआ था और उनके लेकिन नंबर शो नहीं किए गए हैं, लेकिन ये वो कैंडिडेट हैं जिनके इंटरव्यू हो चुके हैं और आगे रिजल्ट इनका आएगा। दूसरा साथियों ये जो एब्सेंट वाले हैं, ये एब्सेंट वाले ये दिया गया है कि ये कैंडिडेट जो एब्सेंट लिखा हुआ है ये इन्होंने रिटन एग्जाम नहीं दिया गया, रिटन एग्जाम में ये एब्सेंट रहे हैं। और साथियों जो ये एससी कैटेगरी के 64 मार्क्स दिए गए हैं, यानी एससी कैटेगरी के अंदर 64 मार्क्स वाला नॉट एलिजिबल रहा है, यानी वो इंटरव्यू के लिए नहीं बुलाया गया है। तो ये हमने पहला पेज है साथियों, इसी प्रकार स्क्रॉल करते चलेंगे तो हम यहाँ देखते हैं कि बीसीबी का 96 वाला भी साथियों नहीं बुलाया गया है, तो 96 वाला भी यहाँ नहीं बुलाया गया है साथियों। तो नेक्स्ट इसके बाद आपका स्क्रॉल करते चलेंगे और देखते चलेंगे तो यहाँ आपका जनरल कैटेगरी 24 और 82 जनरल कैटेगरी, तो ये शॉर्ट लिस्टेड जहाँ भी लिखा हुआ है ये साथियों वो हैं जिनके इंटरव्यू हो चुके हैं। और ये है इंटरव्यू इन कोर्ट केस, तो ये साथियों इंटरव्यू इन कोर्ट केस वाला जो कैंडिडेट है जो कि जीरो तीस है जनरल कैटेगरी के अंदर, ये वो कैंडिडेट हैं जिनका किसी वजह से इंटरव्यू नहीं हुआ था, लेकिन उन्होंने कोर्ट केस किया। कोर्ट केस के बाद उनके इंटरव्यू हुए और वो भी उस मुख्य धारा में शामिल हो गए। तो इसी प्रकार साथियों, इंटरव्यू इन कोर्ट केस जो भी है आपके सामने, ये काफ़ी लंबी लिस्ट है, लेकिन इसकी एक एक चीज़ जो भी नई चीज़ आएगी वो हम समझने की कोशिश करेंगे। एब्सेंट को हमने समझ लिया है, शॉर्ट लिस्टेड फॉर इंटरव्यू हमने समझ लिया है, और साथियों जो जिसके मार्क्स दिखाए गए हैं वो नॉट एलिजिबल हैं, यानी वो इंटरव्यू के लिए शामिल नहीं हुए। तो साथियों ये HSSC ने बहुत ही अच्छी समझदारी से कोर्ट में जाने का जो कल की हियरिंग है उसके लिए बहुत बड़ा होमवर्क तैयार करके ऐसा होमवर्क तैयार किया ताकि उस सट्टे को तुड़वाया जा सके। और ये साथियों ये आपका जनरल कैटेगरी के अंदर ये कैंडिडेट है जो कि है rejected as scratched and smuggled interviewed in court case. तो साथियों ये वो है जिसकी ओएमआर रिजेक्ट हुई थी या स्क्रैच हुई थी और उन्होंने कोर्ट में गए। 089 वाला इंटरव्यू इसका रोल नंबर है, तो आप देख सकते हैं। तो इन्होंने कोर्ट केस के माध्यम से अपनी ओएमआर का हल निकलवाया और ये वो शामिल हो गए। और साथियों इन ओएमआर रिजेक्टेड के जो कैंडिडेट हैं उसमें लगभग 114 कैंडिडेट ऐसे हैं जो कि ओएमआर रिजेक्टेड वाले थे और काफ़ी साथियों इनके अंदर काफ़ी कैंडिडेट ऐसे थे जिसकी मेरिट बड़ी अच्छी बनती है और वो भी इस मुख्य धारा में अब आ गए हैं कोर्ट केस के माध्यम से। तो साथियों कोर्ट केस के माध्यम से जो कैंडिडेट आए हैं वो भी काफ़ी फाइट करते हुए नज़र यहाँ दिखाई दे रहे हैं। तो इस प्रकार हम चलते जाएंगे तो आप अपना खुद भी देख सकते हैं जाकर के साइट पर, HSSC की साइट पर ये नंबर देख सकते हैं। तो जिस जिस साथी का ये शक थी कि मेरे नंबर इतने बढ़ते हैं और मेरे को इंटरव्यू के लिए नहीं बुलाया गया, तो उन सभी के लिए ये सारा का सारा किया गया है ताकि कोई भी आगे कोई केस ना करे और माननीय हाई कोर्ट के अंदर वो सारे के सारे अपने ये डॉक्यूमेंट रखे HSSC, जिससे निपटारा होने में आसानी हो जाए और स्टाफ सिलेक्शन कमीशन को वो राहत मिले और उन कैंडिडेटों को भी राहत मिले जो रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे थे। और साथियों ये कुछ कैंडिडेट जैसे ये दिखाया गया है आपका ये इंटरव्यू के अंदर ये साथियों इसमें दिया गया है एब्सेंट, एब्सेंट इन सेक्यूरिटी। तो एब्सेंट इन सेक्यूरिटी में ये दिया गया है आपके सामने, ये कैंडिडेट, ये कैंडिडेट है जिसका रोल नंबर है 0195 general category absent in scrutiny. तो किसी वजह से वो एब्सेंट रहा है तो वो भी यहाँ शो किया गया है, यानी कि उसने सिक्योरिटी नहीं दी। तो इसके अंदर चार पांच ही मेन बातें हैं, एक एब्सेंट वाली है, एक शॉर्ट लिस्टेड फॉर इंटरव्यू है, और साथियों जो बाकी दिखाए गए हैं वो not non non eligible और एलिजिबल, बस यही खास पॉइंट थे, एक कोर्ट केस वाला पॉइंट था। तो यहाँ आप अपना रोल नंबर डाल करके अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं कि आपका स्टेटस क्या है, क्या आपको शॉर्ट लिस्टेड फॉर इंटरव्यू में है, क्या आप एब्सेंट में हैं, आपके यदि आप नॉट एलिजिबल हैं तो क्यों नॉट एलिजिबल हैं, आपके नंबर कम थे इसी वजह से आप साथियों नॉट एलिजिबल हैं। तो इस प्रकार ये 520 पन्नों की एक लिस्ट है, भारी भरकम लिस्ट है। तो इस भारी भरकम लिस्ट पर पूरी अच्छी तरह से नज़र घुमाइए और देखिए कि आपका स्टेटस क्या है, आपको क्यों इंटरव्यू के लिए बुलाया और क्यों इंटरव्यू के लिए नहीं बुलाया। तो साथियों इस प्रकार हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने एक रास्ता साफ किया है अपना रिजल्ट घोषित करने का। देखने वाली बात यह है कि कल को जो माननीय हाई कोर्ट के अंदर जो हियरिंग है उसमें इन सभी तथ्यों के साथ HSSC जाएगी और अपने अच्छी तरह से पेश करके और हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की इस भर्ती पर जो सटे चल रहा था माननीय हाई कोर्ट के द्वारा, तो उस सटे को रिमूव करवाने की पूरी कोशिश करेगी। तो उन्होंने HSSC ने बड़ा अच्छे से, बड़े बारीकी से काम किया है और इस काम की वजह से हो सकता है कि माननीय हाई कोर्ट वो उसको रिमूव कर दे सटे को, और जैसे ही रिमूव कर दे तो साथियों रिजल्ट तो फिर बिल्कुल आपका तस्तरी में रखा हुआ है, आपकी सामने रखा हुआ है, तभी आ जाएगा। लेकिन साथियों जब तक माननीय हाई कोर्ट की तरफ से वो हरी झंडी नहीं दिखाई देती तो तब तक आपका रिजल्ट नहीं आएगा। लेकिन ये उस हरी झंडी दिखाने में काफ़ी कारगर साबित होगी। ये जो एलिजिबल और नॉट एलिजिबल की साथियों आपके सामने जो लिस्ट दी गई है, यही लिस्ट माननीय हाई कोर्ट के सामने भी दिखाई जाएगी लगता है ऐसा, क्योंकि इसी की वजह से ये लिस्ट तैयार की है ताकि माननीय हाई कोर्ट हाई कोर्ट को सभी तथ्य पेश किए जाएं, ताकि बताया जाए कि कहाँ क्या गड़बड़ी थी, किस वजह से उनके इंटरव्यू नहीं लिए गए और किस वजह से इंटरव्यू लिए गए, और साथियों कौन-कौन साथी इसमें एब्सेंट था और किस किस साथी के कम नंबर की वजह से जो इंटरव्यू नहीं लिए गए, लेकिन फिर भी वो कहीं ना कहीं कोर्ट की तरफ चले जाते हैं, जिससे लिस्ट को लगने में दिक्कत आती है, लिस्ट आउट होने में दिक्कत आती है। तो इन सभी को लेकर के पूरे के पूरे कैंडिडेट का बिल्कुल उन्होंने ये वो जिसको हम कहते हैं कि पूरे का पूरा बायोडाटा उन्होंने दे दिया है कि किसका क्या स्टेटस है, तो सभी का स्टेटस आप अपनी तरफ से जांच सकते हैं। और ये साथियों इस प्रकार आपके सामने है, 520 पेज की एक लिस्ट है। तो ये लिस्ट जाते जाते बहुत लंबी हो जाएगी, लेकिन मुझे उम्मीद है कि आपको ये सारी की सारी बातें क्लियर हो गई होंगी और यहाँ से आप अपनी मेरिट का हिसाब लगा करके देख भी सकते हैं कि आपकी पोजीशन क्या है। साथियों यदि आपको चैनल द्वारा दी जा रही जानकारी अच्छी लग रही है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो को लाइक शेयर भी करना, क्योंकि हम पिछले काफ़ी महीने से जब से ये Art And Craft Teacher का जो केस चला हुआ था तभी से लेकर के आज तक लगातार आपसे जुड़े हुए हैं, आपके लिए पल पल की अपडेट देने की कोशिश करते हैं। हर अपडेट दी है हमने साथियों और देते रहेंगे जब तक रिजल्ट घोषित नहीं होता। रिजल्ट के लिए भी हम तैयार बैठे हैं, जैसे ही रिजल्ट आएगा तुरंत आपके सामने आपके लिए हम लेकर आएंगे अपडेट। लेकिन साथियों आज की इस अपडेट में इतना ही, ज़्यादा लंबा नहीं बनाएंगे इसको, क्योंकि आप देख सकते हैं जाकर के इसको आ, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की साइट पर, और यदि कोई साथी कहेगा तो मैं उसके पास भेज भी सकता हूं, ये किसी के पास नहीं होगी तो। तो साथियों आज के इस सेशन में इतना ही, जल्द मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में आपके रिजल्ट के साथ। भविष्य में कामना ही ऐसा ही करते हैं कि अगली जो वीडियो बनाएं Art And Craft Teacher के लिए वो आपके रिजल्ट की ही बने, हम ये कामना करते हैं। तो बाकी सब देखते हैं कि क्या होता है, क्या चलता है। तो यहीं हम लेते हैं अपने इस सेशन में विराम। जल्द मिलेंगे अगली बार, तब तक के लिए राम राम।